हरे कृष्ण दोस्तों, मैं हूँ Roshani Pathak और इस चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि 2023 में हम जन्माष्टमी कब मनाएंगे, सही डेट, पूजा मुहूर्त और रोहिणी नक्षत्र के बारे में। आइए जान लेते हैं, क्योंकि बेहद इम्पॉर्टेंट होता है जन्माष्टमी का त्यौहार। महिलाएं व्रत रखती हैं और उसके साथ ही साथ कान्हा जी का जन्म होता है। भारत में दही हांडी भी मनाई जाती है। तो जन्माष्टमी कब है, हम जन्माष्टमी कब मनाएंगे, आइए जानते हैं। द्वापर युग में श्री हरि विष्णु ने श्री कृष्ण के रूप में अपना आठवां अवतार लिया था। कान्हा के जन्मोत्सव को जन्माष्टमी के रूप में मनाया जाता है और हर साल भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी पर कृष्ण जन्माष्टमी मनाई जाती है। श्रीमद् भागवत पुराण के अनुसार श्री कृष्ण का जन्म अष्टमी तिथि, रोहिणी नक्षत्र, वृषभ राशि और बुधवार के दिन हुआ था। इस साल की जन्माष्टमी भी बेहद खास है, क्योंकि इस बार कान्हा का जन्म दिवस भी बुधवार को ही हो रहा है। हालांकि जन्माष्टमी के डेट को लेकर लोगों के मन में कंफ्यूजन है। तो आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं जन्माष्टमी के डेट के बारे में। भाद्रपद कृष्ण जन्माष्टमी तिथि शुरू होगी 6 सितंबर 2023 दोपहर तीन बजकर सैंतीस मिनट पर और भाद्रपद कृष्ण अष्टमी तिथि समाप्त होगी 7 सितंबर 2023 शाम चार बजकर चौदह मिनट पर। तो अब हम 6 और 7 सितंबर की पूरी डिटेल जान लेते हैं। गृहस्थ जीवन वालों के लिए 6 सितंबर को जन्माष्टमी मनाना शुभ रहेगा। इस दिन रोहिणी नक्षत्र और रात्रि में पूजा का शुभ मुहूर्त भी बन रहा है। बाल गोपाल का जन्म रात में ही हुआ था। नंद के लाल कान्हा का जन्म मथुरा में हुआ था, इसीलिए इस साल 6 सितंबर को मथुरा में भी जन्माष्टमी मनाई जाएगी। अब बात करते हैं 7 सितंबर के बारे में। तो पंचांग के अनुसार इस दिन वैष्णव संप्रदाय के लोग जन्माष्टमी मनाएंगे। साधु, संत और सन्यासियों में कृष्ण की पूजा का अलग विधान है। शास्त्रों में पंचदेवों के उपासक यानी कि स्मार्त संप्रदाय के लोगों के लिए कृष्ण की उपासना अलग तरीके से बताई गई है। इसी दिन दही हांडी का उत्सव भी मनेगा, यानी कि हम लोगों को, जैसे आम आदमियों के घर की स्त्रियां हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, पुरुष हैं, उन लोगों को 6 सितंबर को ही जन्माष्टमी मनानी है और 7 सितंबर को सभी लोग दही हांडी मनाएंगे। जन्माष्टमी पर रोहिणी नक्षत्र का बड़ा महत्व होता है, तो आइए इसके बारे में भी जान लेते हैं। रोहिणी नक्षत्र 6 सितंबर को नौ बजकर बीस मिनट पर शुरू हो जाएगा और रोहिणी नक्षत्र समाप्त होगा 7 सितंबर 2023 दस बजकर पच्चीस मिनट पर। अगर आप जन्माष्टमी में पूजा करना चाहते हैं तो आइए जान लेते हैं अब पूजा के शुभ मुहूर्त के बारे में, क्योंकि हमेशा शुभ मुहूर्त में ही पूजा करनी चाहिए। श्री कृष्ण की पूजा का जो समय है वो है 6 सितंबर को रात्रि ग्यारह बजकर संतावन मिनट से 7 सितंबर प्रातःकाल बारह बजकर बयालीस मिनट तक। भगवान श्री कृष्ण का जन्म रात में हुआ था तो पूजा भी रात में ही करनी होती है और उत्सव भी रात में ही मनाया जाता है। कुल मिलाकर पूजा की जो अवधि है वो 46 मिनट की है। 6 सितंबर से 7 सितंबर के बीच में केवल 46 मिनट ही शुभ मुहूर्त है पूजा करने का, इसीलिए आप पूजा इसी समय पर करें। अब जान लेते हैं कि व्रत का पारण कब करना है। वर्तमान समाज में प्रचलित पारण समय है 7 सितंबर 2023 प्रातः बारह बजकर बयालीस मिनट पर। कान्हा की पूजा के साथ कई जगहों पर लोग निर्जला उपवास रखते हैं और रात्रि में कान्हा की पूजा के बाद उनके चरणामृत को लेकर अपना व्रत खोलते हैं। तो इन सभी बातों से यही स्पष्ट होता है कि आपको जन्माष्टमी का व्रत 6 सितंबर को रखना है और कान्हा जी के जन्मोत्सव मनाने के बाद उनके चरणामृत को लेकर अपना व्रत खोलना है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। हरे कृष्णा।